कि स्टार्टों की रिकोडिंग चालो करूं ओके राइजन 95900X और इंटेल कोर i9 10 जेनरेशन आज इन दोनों को परेंगे कि किस की स्पीड तेज़ है कौन सा बेटर है और कौन सा आपको खरीद है कि आज इसी टोपिक पर इसी वीडियो में बात करेंगे लेट्स स्टार्ट सबसे पहले दोनों प्रोसेश्जर कोर्स की बात करते हैं तो इंटल ढ़ाइ के अंदर आपको 10 קोर्स देखने क। भी मिलेंगें और आपको 12 कोर्स डेखने को मिलेंगे CPU Threads की बात करते हैं तो Intel i9 के अंदर आपको CPU Threads मिलेंगे 20 Threads होंगे और Ryzen 9 के अंदर आपको 24 Threads मिलेंगे जो कि Ryzen 9 के अंदर 4 Threads ज्यादा है comparison to Intel i9 के अब catch की बात करते हैं कि 3MB फाइल catch करेगा तो Intel i9 आपका 20MB catch करेगा और Ryzen 9 आपका 64MB catch करेगा जो कि बहुत ही ज्यादा है Intel i9 के comparison में और आइज़न 9 का base clock speed की बात करते हैं तो Intel i9 आपको base clock speed देगा 3.7 GHz की और Ryzen 9 आपको 3.7 GHz की ही same speed देगा Turbo clock speed की बात करते हैं तो Intel i9 आपको turbo clock speed में 5.3 GHz देगा और आइज़न 9 आपको 4.8 GHz देगा यहां पर Intel i9 का ज्यादा performance बेटर है Ryzen 9 के comparison में और score की बात करें तो Intel i9 आपको 2109 का multi-core score मिला है और Ryzen 9 को 2525 का multi-core score मिला है लाइटनोग्राफी की बात करते हैं कितने NM की चिप है कितने NM का प्रोसेसर है पाउर कंजेप्शन इंटल i9 आपका 125 वोट्स का पावर कंजेप्शन होगा राइजन 9 आपको 95 वोट्स का पावर कंजेप्शन देगा जो की दोनों लगबग semi loan चुवेते हैं एक महीने का फर्क है दोनों के अंदर दोनों के प्राइज की बात करते हैं तो प्राइज किसके ज्यादा कि इंटल i9 के आपको 58,400 वोट्स का प्राइज होगा और राइज 9 आपको 48,499 का प्राइज होगा तो कि 58,000 इंटल i9 है और राइजन 9 प्राइज आपको 48,000 रुपे का है तो 10,000 रुपे महेंगा है इंटल i9 10th generation comparison to Ryzen 9 तो थैंक्स फोर वाचिंग अबर चैनल प्राइज आपको